नंगल और नंगल से सटे कई इलाकों में पिछले 12 घंटे से बिजली गुल है गावों और शेहरी इलाकों की बात करें तो बिजली और पानी की आपूर्ती नहीं हो रही है जिससे लोगों को घरेलु कार्य में काफी प्रेशानी हो रही है इस संबंध में चीफ इंजिनियर जेनरेशन जग जीत सिंग की माने तो उनका कहना है कि 222 बटा 66 कवी के ट्रांसफॉर्म में तक्नीकी खराबी आने से बिजली आपूर्ती बाधित हुई है उन्होंने कहा कि कर्मचारी बिजली आपूर्ती को खाली रखे ट्रांसफॉर्मर से जोड रहे हैं जिससे बिजली आपूर्ती सुचारू हो सकेगी उनकी माने तो उनका कहना है कि बाद दोपहर तक बिजली आपूर्ती शुरू हो जाएगी उन्होंने कहा कि बिजली के उत्पादन में कोई बाधा नहीं आई है और बिजली का उत्पादन निर्धारित मानकों के अनुरूप हो रहा है यहां आपको बता दें कि भाकडा बांध से नंगल 66 के भी ग्रिड की बिजली आपूर्ती बंद होने से इस ग्रिड के उपर जितने ग्रामीन क्षेत्र और शहरी क्षेत्र हैं उन इलाकों में बिजली आपूर्ती पूरी तरह ठप है प्रशाइचने के मांगा है जल्दी जल्दी हल करते हैं कि जानता बहुत परशान है कि देखो जी में कल रात दस्या जा रहाएं कि पाखड़ें वेचे कोई तकनीकी खराबी आई यह जेले करके सारे नंगल एरिये दी नंगल तसील दी जडी भीजली ठप पही है लोग का तर देखता रहा है कि यह में कोशे लोग करने दाफ्तर जाना सवे रहा है बच्चे ने स्कूल जाना केमा ब्रेगफास्त रेडी कारना हर चीज दे बच आति कल बीजली दी लोड़ा कोई भी काम कर दो यह कपड़े प्रैस कार के पाऊंगे और लोग है पाउने ब आपार्टमेंट नो कि ये फेलियर होया उन्हों जिनना जल्दी हो सगया उन्हों की कीता है या जिन यह बंदे लगे रहागा ट्रांस्वार्मरा साथ एक परकड़ा टू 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 टी बाइशाट गाना एंटर कनेक्ट इंटांस हमारा ओ चाहर ट्रांस्वामर ने सिंगल सिं प्रावलम आई के उन्हों जिरा चोथा स्पेर मतस्वार्वे से ले रहे हैं परने ने ट्रॉपाइनर साथे हैं पाणी का फ्रो पूरा बरबर है जिनेशन कोई प्रावलम नहीं हो रही है और आप तब भी लगे रहे बंदे कुछ बाश करके पुड़ा कम स्लो हो गया जब प्रावलम आप पाणी का जिया नबार एक ताकना